अस्सलाम वालेकुम, मैं UmairMuneer आज की ताज़ा crypto news को लेकर ilmeaalim के चैनल पे हाजिर हूँ। आज सबसे पहले बात की जाए तो आज है 1 सितंबर 2021 और सबसे पहले बिटकॉइन की अगर 4 आवर टाइम पीरियड पे बात की जाए तो बिटकॉइन जो सा है वो बिल्कुल साइड बाय साइड रन दिखा रहा है और तकरीबन 49,000 से लेके 46,000 के दरमियान में ही तकरीबन जो सा इस वक्त चल रहा है और अभी भी तकरीबन 47,000 डॉलर्स के ऊपर ट्रेड हो रहा है। तो रीजंस जैसा कि मैंने आपको पिछले काफ़ी बुलेटिन्स के अंदर बताता आया हूँ कि रीजंस यही है कि मार्केट जो है वो तो करेक्शन की तरफ जा रही है और हम लोग देखेंगे कि इसकी वैल्यू जो है वो फिलहाल total side by side run की तरफ ही चलती जाएगी। लेकिन लॉन्ग रन के लिए जो सा है वो, अ, इसकी जो वैल्यू है वो हम लोग देखेंगे कि काफ़ी ज़्यादा ऊपर तक जाएगी। तो उसके मुतालिक अगर मैं आपके साथ कुछ, अ, चार्ट्स वगैरह शेयर करता चलूँ तो सबसे पहले तो कुछ चार्ट्स हैं जो कि क्रिप्टो क्वांट की तरफ से हैं और क्रिप्टो क्वांट के बारे में मैं आपको पहले ही अपने न्यूज़ बुलेटिन की तरफ बता चुका हूँ कि ये, अ, क्रिप्टो एनालिसिस वगैरह करती है और प्रॉपर साइंटिफिक एनालिसिस के साथ अपना एनालिसिस पेश करती है। तो उन्होंने बताया कि बिटकॉइन की जो साइकिल है कि जैसे अगर हम लोग जानते हैं कि क्रिप्टो करेंसी के अंदर साइकिल जो है वो अपने आप को रिपीट लाजमी तौर पर करती है, तो इसी तरह अब वो वक्त दोबारा आ गया है कि बिटकॉइन की जो साइकिल है वो दोबारा से रिपीट हो गई कि 2017 में ये, अ, जो साइकिल है पहले रिपीट होना शुरू हुई थी कि जहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि पहले पॉइंट के ऊपर जहाँ पे मार्केट जो है वो बिल्कुल साइड बाय साइड रन दिखाती है, उसके बाद मार्केट की जो वैल्यू है वो अपने ऑल टाइम हाई तक जाती है। इसी तरह इस वक्त वो कह रहे हैं कि मार्केट जो है वो साइड बाय साइड रन दिखा रही है और इसके बाद जो इसकी वैल्यू है वो ऑल टाइम हाई तक जाएगी। इस-, और इन्होंने बताया कि जो मई में जो इसकी वैल्यू अपने ऑल टाइम हाई के, हाई पे गई थी, मतलब 64,000 डॉलर्स के ऊपर, वो इसका ऑल टाइम हाई नहीं था, ठीक है, और उससे ज़्यादा हाई अब जाएगी मार्केट की वैल्यू। और इसके मुतालिक मैं आपको डिफरेंट लोगों का, अ, जो एनालिसिस है वो भी आपसे शेयर करता आया हूँ कि जिसके अंदर वो लोग बताते हैं कि बिटकॉइन की जो वैल्यू है वो तकरीबन 1 मिलियन डॉलर तक जा सकती है या इससे भी ऊपर जा सकती है। और फिर इसके बाद जो साइकिल का जो दूसरा हिस्सा होगा कि जहाँ पे इसकी वैल्यू दोबारा से नीचे आएगी, मतलब दोबारा से करेक्शन लेगी और उसके बाद जो है लेवल 3 पे जाएगी कि जहाँ पे हम लोग देखते हैं कि दोबारा से साइड बाय साइड रन दिखाती है और फिर उसके बाद दोबारा से मिड अप तक जाती है, मतलब कि साइकिल के अपने चौथे हिस्से पे, और फिर उसके बाद दोबारा रिपीट होती है। तो, अ, इससे पहले भी उन लोगों ने, अ, उसका डाटा शेयर किया हुआ है कि 2013 में लास्ट टाइम जो है ये साइकिल रिपीट हुई थी कि जहाँ पे साइड बाय साइड रन, फिर उसके बाद मार्केट ऑल टाइम हाई पर गई थी, फिर उसके बाद नीचे उसकी वैल्यू आई थी, जैसे कि साइकिल 2 के अंदर मैंने आपको बताया कि वैल्यू नीचे आएगी, और फिर लेवल 3 के अंदर जो है इसके बाद दोबारा से साइड बाय साइड रन दिखा के लेवल 4 पे दोबारा से अपने येलो पॉइंट तक आएगी। तो इसी तरह 2013 पे इसने अपनी साइकिल को रिपीट किया, 2017 पे इसने अपनी साइकिल को रिपीट किया, और अब हम लोग देखेंगे कि 2021 के अंदर या 2021 के एंड तक हम लोग देखेंगे कि ये साइकिल अपनी दोबारा से रिपीट करेगी। इसके अलावा दूसरा मैं अगर आपके साथ चार्ट शेयर करता चलूँ तो इनके मुताबिक वो लोग बता रहे हैं कि जो सेल प्रेशर है इस वक्त माइनर्स की तरफ से वो काफ़ी कम है। मतलब कि माइनर्स जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बिटकॉइन को अपने पास ही मतलब कि सेव करके रख रहे हैं, वो एक्सचेंजेस के ऊपर नहीं लेकर आ रहे। उसकी वजह उन्होंने डिफरेंट बताई है कि उनके पास जो है वो इनफ फंड है कि वो लोग अपने आप को सस्टेन रख सकते हैं। इसके अलावा वो अभी बेचना नहीं चाहते, मतलब कि जब ज़्यादा वैल्यू होगी तब बिटकॉइन को बेचेंगे। तो ये भी एक बहुत अच्छी रीज़न है कि जिसके मुताबिक हम लोग देख सकते हैं कि माइनर्स क्योंकि एक्सचेंजेस के ऊपर नहीं लेकर आ रहे, मतलब कि ज़्यादा जो बिटकॉइन है वो एक्सचेंजेस के ऊपर नहीं आ रहा, वो अभी तक उनके वॉलेट्स के अंदर ही है। तो इसका फ़ायदा हमें ही है कि अगर ज़्यादा जो बिटकॉइन है वो एक्सचेंजेस की तरफ नहीं आ रहा तो इसका मतलब ये है कि सेलिंग प्रेशर जो है वो इस वक्त कम है। इसके अलावा एक और के साथ मैं चार्ट शेयर करता चलूँ तो इसके मुताबिक आप में से काफ़ी ज़्यादा लोग जानते होंगे कि बिटकॉइन की जो टोटल सप्लाई है वो सिर्फ 21 मिलियन है, ठीक है। और आप में से काफ़ी ज़्यादा लोग ये भी जानते होंगे कि सतोशी नाकामोतो के जो कि एक अननोन पर्सनालिटी है या अननोन फर्म है, उन्होंने जो ये बिटकॉइन बनाया है उनके वॉलेट में इस वक्त 1.1 मिलियन बिटकॉइन जो है वो पड़ा हुआ है, ठीक है। और जब से बिटकॉइन मतलब कि ये शुरू मतलब 2009 से लेके अब तक ये जो 1.1 मिलियन बीटीसी है ये उन्हीं के वॉलेट में है और ये बिल्कुल भी मूव नहीं हुआ है। और हम लोगों ने देखा कि इसकी जो वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर तक गई है, मतलब सिक्सटी फोर थाउजेंड डॉलर तक गई है, लेकिन फिर भी जो है ये 1.1 मिलियन बिटकॉइन जो है ये मूव नहीं हुआ है। तो इसकी मतलब कि डिफरेंट रीजंस हो सकती हैं, ठीक है। इसकी मतलब कि एक रीज़न तो ये भी हो सकती है कि सतोशी नाकामोतो जो कि बिल्कुल एक अननोन पर्सनालिटी है, उसी की तरह ये भी हो सकता है कि अगर वो इस वॉलेट से अपनी बीटीसी को मूव करते हैं तो चूँकि पूरी दुनिया की जो नज़र है वो इस वॉलेट के ऊपर है, तो शायद वो जो पर्सनालिटी है वो ट्रेसेबल हो जाए। और सतोशी नाकामोतो चूँकि वो अभी तक बिल्कुल अननोन है, वो स्टिल अननोन रहना चाहते हैं, तो ये भी एक रीज़न हो सकती है कि वो बिटकॉइन की जो इतनी बड़ी वैल्यू है उसको मूव नहीं कर रहे जब से बिटकॉइन मार्केट के अंदर आया है। तो ये एक फैक्ट था। और चूँकि हम लोग बीटीसी के बारे में डिफरेंट जो फैक्ट्स हैं वो आपके साथ शेयर करते रहते हैं, तो मुझे लगा कि ये भी एक फैक्ट जो है वो आपके साथ शेयर करना चाहिए। इसके अलावा अगर न्यूज़ की तरफ चला जाए तो सबसे पहले एल साल्वाडोर के बारे में अक्सर हमारे चैनल में आप उनके यहाँ बिटकॉइन को जो लीगल टेंडर वो बनाने लगे हैं उसके मुतालिक डिफरेंट जो डेवलपमेंट्स हैं उसके बारे में आप न्यूज़ सुनते रहते हैं। तो उसी के मुतालिक जो नई डेवलपमेंट हो रही हैं जिसके बारे में आपको मालूम होना लाजमी है, तो उसके बारे में आपको मैं बताता चलूँ तो कम्युनिटी का एक हिस्सा जो कि बिटकॉइन को लीगल टेंडर होने के मुतालिक बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, उसी तरह एक कम्युनिटी का एक ऐसा हिस्सा भी है जो कि बिटकॉइन को एज अ लीगल टेंडर नहीं देखना चाहता एल साल्वाडोर के अंदर। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जब भी मतलब कि कोई नई चीज़ आती है तो हमेशा उसके हक में भी बहुत ज़्यादा लोग निकलते हैं और उसके ख़िलाफ़ भी बहुत ज़्यादा लोग निकलते हैं। इसी तरह इस वक्त एल साल्वाडोर के अंदर बहुत ज़्यादा जो लोग हैं वो बिटकॉइन को एज अ लीगल टेंडर बनाने के एहतजाज में निकले हैं और उसको उन लोगों ने उसकी रीज़न ये बताई है कि वॉलेटिलिटी जो है बिटकॉइन की वो बहुत ज़्यादा होती है। तो चूँकि एल साल्वाडोर की गवर्नमेंट ने ये कहा था कि वो लोग जो है इसकी लोगों की बहुत पेंशन वगैरह जो है वो भी बिटकॉइन के अंदर देंगे, तो पेंशन लेने वाला एक बहुत ज़्यादा जो तबका है वो इसके एहतजाज में निकल आया है कि वो लोग कहते हैं कि वे जैसे हम लोगों को अगर ये लोग बिटकॉइन देते हैं और जब वो लोग उसको कैश आउट निकलवाने जाएंगे तो उसकी वॉलेटिलिटी की वजह से कहीं उसकी जो वैल्यू है वो कम ना हो जाए। तो इसके खिलाफ बहुत ज़्यादा लोग निकल आए हैं और इसके अगेंस्ट जो गवर्नमेंट ने जो ऐलान किया है वो ये ऐलान किया है कि गवर्नमेंट जो है वो जो लोगों को पेंशन वगैरह दे रही थी वो सारा कुछ उनको डॉलर्स में ही देगी। तो El Salvador की लोगों की तरफ से इसका एहतजाज का होना और फिर बहुत जल्द El Salvador की गवर्नमेंट की तरफ से ये ऐलान का होना, ये ये बात जाहिर करता है कि जो El Salvador की गवर्नमेंट है वो पक्की हो चुकी है कि उसने बिटकॉइन को लीगल टेंडर लाजमी तौर पे करना ही करना है। और हम लोग देखेंगे कि सेवन सितंबर को वो लोग लाजमी तौर पे इसको लीगल कर देंगे। और इसके मतलब El Salvador के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने एक वीडियो भी जारी की जिसके अंदर उन लोगों ने लोगों को बताया कि आप लोगों को घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप लोगों की मर्ज़ी है, आप लोग बिटकॉइन को यूज़ करना चाहते हैं करें या यूएस डॉलर को यूज़ करना चाहते हैं वो करें। तो ये बहुत एक अच्छा इम्पैक्ट है मार्केट के ऊपर कि गवर्नमेंट जो है वो पक्की है और इस वजह से जो हम लोगों ने देखा कि बहुत ज़्यादा जो कंट्रीज़ हैं वो भी देख रहे हैं El Salvador के ऊपर कि होगा क्या फ्यूचर के अंदर। तो हम लोग देखेंगे कि बहुत जल्द जो El Salvador के अंदर बिटकॉइन लीगल हो जाएगा, लीगल टेंडर, और बहुत ज़्यादा लोग इसको यूज़ भी करेंगे और हम लोग देखेंगे कि इसकी वजह से जो मार्केट के ऊपर इम्पैक्ट है वो बहुत अच्छा होगा। तो एक बुरी न्यूज़ के साथ ये एक बहुत अच्छी न्यूज़ भी थी, तो दोनों न्यूज़ मैंने आपके साथ शेयर की है। इसके अलावा अगर मैं चलता चलूँ ऑल्ट कॉइन्स की तरफ तो सबसे पहले न्यूज़ आ रही है पोल्का डॉट की तरफ से कि जहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि मार्केट के अंदर सिर्फ दो ऐसे क्रिप्टो करेंसीज थी कि जिनको एथेरियम किलर समझा जाता था, कि जिसके अंदर एक पोल्का डॉट थी और दूसरी कार्डानो थी। और कार्डानो ने तो अपनी जो मार्केट है वो अच्छी खासी स्पीड के साथ कैप्चर करना शुरू कर दी थी, लेकिन पोल्का डॉट को हम लोग उस तरह से देख नहीं सके कि, कि वो स्पीड के साथ काम करता जाए। तो क्या पोल्का डॉट के जो होल्डर्स हैं उनको मायूस होना चाहिए? तो इसका जवाब है नहीं। उसकी वजह यह है कि अनकरीब पोल्का डॉट अपनी जो पैरा चेन्स हैं उनको ऑक्शन करने वाला है। और अब सबसे पहले मैं आपको पैरा चेन्स के बारे में बताता चलूँ तो पोल्का डॉट जो है वो थ्री लेयर्स पे काम कर, करने वाला एक प्रोजेक्ट है। और एक जो सबसे पहले इनकी बेस लेयर है उसके ऊपर तकरीबन हंड्रेड जो है वो पैरा चेन्स हैं, ठीक है। और फिर ये पैरा चेन्स के ऊपर साइड चेन्स होती हैं और फिर साइड चेन्स को यूज़ करते हुए लोग जो हैं वो block chain to block chain जो कम्युनिकेशन है वो बहुत ईजिली कर सकते हैं। तो ये जो पैरा चेन्स है इनकी प्रॉपर ऑक्शन वगैरह की जाएगी अनकरीब, और इसके अंदर टोटल जो है वो हंड्रेड स्लॉट्स हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया बहुत ज़्यादा लिमिटेड स्लॉट्स हैं, इसीलिए जो कंपटीशन है वो बहुत ज़्यादा हाई है। और जो स्लॉट है वो सिर्फ उसी बंदे को मिलेगी कि जिसके पास जो डॉट है वो सबसे ज़्यादा होंगे, मतलब कि डॉट की जो वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा सबसे ज़्यादा होगी। और इसी वजह से हम लोग देख रहे हैं कि अनकरीब बहुत ज़्यादा जो डॉट के अंदर सरमाया आएगा, मतलब कि लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा डॉट को ख़रीदेंगे और जितना ज़्यादा सरमाया आएगा उतनी ज़्यादा जो डॉट की वैल्यू है वो ऊपर जाएगी। तो इस एक मेन रीज़न की वजह से, मतलब कि ये जो ऑक्शन हो रही है इसकी वजह से हम लोग देख रहे हैं कि अनकरीब जो डॉट की वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा ऊपर जाएगी और इससे आप लोग बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। मतलब कि अपनी इन्वेस्टमेंट वगैरह करके आप लोग इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं या इससे ट्रेडिंग वगैरह करके भी आप लोग बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। और अब पोलका डॉट के अलावा मैं दूसरी न्यूज़ अगर आपके साथ शेयर करता चलूँ तो दूसरी न्यूज़ है सेफ मून के बारे में कि जहाँ पे हमारी जो कम्युनिटी है वो बहुत ज़्यादा लोग इसके बारे में पूछते हैं कि ये कैसा प्रोजेक्ट है। तो उसके मुतालिक हमारे चैनल में आपको ऐसी वीडियोस हैं कि जिसमें आपको ऐसी टॉप क्रिप्टो करेंसीज के जिनमें आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करनी चाहिए वो मिल जाएंगी। और अगर तो आपने वो वीडियोस वगैरह ऑलरेडी देख ली हैं तो आप, आपको पता लग गया होगा ऑलरेडी। और वो तीन वीडियोस का एक पूरा मुकम्मल कोर्स है, हम लोग आपको सजेस्ट करेंगे, आप लोग वो लाजमी देखें। तो उसमें सेफ मून कैश प्रोजेक्ट के बारे में आपको बताया हुआ है कि इसकी जो टेक्नोलॉजी है वो एडवांस नहीं है और फ्यूचर में सेफ मून कैश जो है वो हमें डार्क नज़र आ रहा है। और इसके अलावा अगर मैं Mobox के बारे में बात करता चलूँ तो इसके मुतालिक जैसे कि हमारे चैनल के ऊपर पूरी एक सीरीज़ शुरू की है सर मुकद्दस ने, अगर आप उसको फॉलो कर रहे हैं तो उसके मुतालिक आपको न्यूज़, इस न्यूज़ के बारे में लाजमी पता होना चाहिए कि जैसे कि हम लोगों ने देखा कि Mobox की जो वैल्यू है वो टेन डॉलर से वापस सेवन डॉलर्स के ऊपर आ गई है। और इसकी जो रीज़न है उसके बारे में मैं अगर आपको बताता चलूँ तो एक तो एकदम से इसकी जो हाइप है वो क्रिएट की गई थी कि जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा लोगों ने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट वगैरह की और इसकी जो वैल्यू है वो टेन डॉलर तक चले गई। दूसरा ये कि इन्होंने स्टेकिंग की जो ऑप्शन है वो सारी ख़त्म कर दी है, मतलब कि इन लोगों ने सिर्फ Mobox और बीएनबी का जो पेयर है वो रहने दिया है। सारे जो ऑप्शन है वो आप लोग देख सकते हैं कि जैसे कि इन लोगों ने बिल्कुल फिनिश कर दिए हैं। और यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं जो स्टेकिंग का जो परसेंटेज है वो भी पाँच सौ छः सौ डॉलर से कम करके सिर्फ two hundred thirty three percent रह गई है। तो एक तो ये एक बहुत बड़ी रीज़न है कि जिसकी वजह से स्टेकिंग सारी ख़त्म हो गई और स्टेकिंग की जो Mobox टू बीएनबी की जो स्टेकिंग है उसकी वैल्यू एक तो बहुत ज़्यादा कम कर दी है। इसके अलावा यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे मार्केट कैप लिख दिया है, जहाँ पे इन लोगों ने सबसे पहले लिखा हुआ था टीवीएल, मतलब कि टोटल वैल्यू लॉक्ड, कि जिसकी वैल्यू 450 मिलियन डॉलर थी और ये भी अब कम होकर तकरीबन 392 मिलियन डॉलर रह गई है। मतलब यही है कि लोगों ने जो है अपने शेयर्स जो हैं वो निकालना शुरू कर दिए हैं। और आगे क्या होता है कुछ भी नहीं कहा जा सकता है इस प्लेटफॉर्म के बारे में। मतलब कि अगले जो दो से चार हफ्ते हैं उसमें देखते हैं कि अगर तो ये लोग मज़ीद गेमिंग्स वगैरह में इस प्लेटफॉर्म के अंदर निकालते हैं और लोगों को अपने साथ एंगेज करने की कोशिश करते हैं तो फिर तो हम लोग देखेंगे कि इसकी वैल्यू जो है वो वापस ऊपर जाएगी। लेकिन अगर इसके अंदर कोई गेमिंग्स वगैरह नहीं आती और ये लोगों को अपने अंदर अपने अंदर एंगेज नहीं करते तो फिर हम लोग आपको सजेस्ट कर देंगे अगली आने वाले वीडियोस के अंदर कि क्या आपको इसके अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा अब आगे चलते चले तो लास्टली न्यूज़ आ रही है एनएफटीज़ की तरफ से कि जहाँ पे बॉलीवुड के सब बहुत बड़े जो सेलिब्रिटी हैं अमिताभ बच्चन, जिसके बारे में सब कॉन्टिनेंट के अंदर रहने वाले तकरीबन तमाम ही लोग जानते होंगे, उन्होंने भी अपनी जो पर्सनल कलेक्शन है उसको एज एन एनएफटी बेचने का फ़ैसला किया है। और उसके लिए उन लोगों ने बियॉन्ड लाइफ के नाम से एक मतलब वेबसाइट बनाई है कि जिसके अंदर वो लोग अपनी पोइट्री, पोस्टर्स वगैरह और डिफरेंट जो स्केचेस वगैरह हैं, मतलब कि एन एफ टी आर्ट्स वगैरह हैं, उसको जो है एज एन एन एफ टी बेचना शुरू कर देंगे। तो एन एफ टी के बारे में आपको तकरीबन हमारे सारे ही जो बुलेटिन हैं उसके अंदर न्यूज़ वगैरह देखते हैं कि, और हम लोग आपको ये भी बताते हैं कि जितनी बड़ी सेलिब्रिटी उतनी महंगी उसकी एन एफ टी। तो आ, कल के न्यूज़ बुलेटिन के अंदर भी जैसे कि सर मुकद्दस ने आपको डिफरेंट एन एफ टी प्लेटफॉर्म्स वगैरह बताए थे, तो at the end of the video मैं भी आपको फिर से यही कहूँगा कि आपको एन एफ टी से ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का न्यूज़ बुलेटिन अच्छा लगा होगा। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।